मैजिकल स्पीड ब्रेकर सूपरकार टेक्सी उसी गाव में किशन नाम का एक लोहा रहता था बस उसी का बेटा शहर में पढ़ाई करने गया था वो बेटा जब लोट आया तब उसे गाव की हालत देख कर बहुत बुरा लगा और वो कहने लगा ये क्या हो रहा है गाव में? दुनिया कहां से कहां चली गई? और अब भी हम यही पे अटके हुए है? कब तक उस मुखिया की जबरदस्ती को सहन करोगे आप सब? मैं कल ही शहर जाकर एक नई गाड़ी खरीद कर लाता हूँ. फिर देखता हूँ ये मुखिया हमारा क्या भी इस तरह किशन का बेटा शहर जाकर अपने कमाई हुए पैसो से एक टैक्सी खरीद कर लाया. जब वो उस टैक्सी से गाव वालों को गाव से शहर ले जाने और वापस लाने लगा, तब दीरे-दीरे मुखिया की दहशत गाव वालों के मन से कम हो गई. जिस वज़े से मुखिया बड़ा ही चालबास था. उसने शहर से कुछ लोगों को बुलाया और उनसे कहे कर शहर के रास्ते पर एक बड़ा सा स्पीड ब्रेकर बनवाया. पर वो कोई आम स्पीड ब्रेकर नहीं था. जैसे ही कोई गाड़ी उसके पास पहुँचती, उसकी उचाई अपने पढ़ने लगती, वो किसी को भी आगे बढ़ने ही नहीं देता. गाव की टेक्सी के साथ भी कुछ ऐसा ही होने लगा, जब भी वो वहां से गुजरने की कोशिश करती, स्पीड ब्रेकर उसे वही पर रोक कर रखता. कई नाकाम कोशिशों के बाद किशन का बेटा समझ गया कि ये मुख्या की कोई चाल है, उसने भी इट का जवाब पत्थर से देने की ठान ली और वो काम पे लग गया. ओ, तो गाव वालों को परेशान करने की साजिश की है इस मुख्या ने, पर मैं भी हार मानने वालों में से नहीं। काम करने के बाद उसके टैक्सी उस मैजिकल स्पीड ब्रेकर को टक कर देने लाइक बन चुकी थी. तब मुख्या कहता है, अब आया ना उट पाहड के नीचे, अब बिना मेरी इजाज़त गाव से बाहर जा कर दिखाया। उसका मज़ा कुडाने वो भी स्पीड ब्रेकर के पास पहुच गया। लेकिन जैसे ही टैक्सी स्पीड ब्रेकर के पास पहुची, वो स्पीड ब्रेकर अपने आप उचा उटने लगा। मुखिया ये सब देख कर मन ही मन खुश हो रहा था कि तब ही उसने टैक्सी को पीछे हटते हुए देखा, उसे लगा किशन के बेटे ने हार मान ली। बड़ा या गाउ से बाहर जाने वाला, जैसे आया वैसे ही वापस लोट रहा है। चलो हम भी अब घर चलते है। मुखिया वापस जाने के लिए तयार था कि तब ही अचानक उसे टैक्सी की आवाज और जोर से आने लगी। उसने मुड कर देखा तो टैक्सी अपूल स्पीड से चल रही थी। और देखते ही देखते वो हवा में उड़ती हुई, स्पीड ब्रेकर के उस पार आराम से जम जाएंट वोल्फ अटैक हिलिकॉप्टर एक बड़ा सा हिलिकॉप्टर आस्मान की उचाईयों को चूकर जमीन को देखने नीचे आ रहा था कि तभी किसी ने पीछे से उस हिलिकॉप्टर को पकड़ कर हवा में गुमाया और दूर कही फेक दिया हिलिकॉप्टर क्रैश होकर एक बड़ा सा धमा का हुआ उस हिलिकॉप्टर का इंतजार कर रहे सब लोग डर गए उन्होंने अटैक करने वाले की तरफ देखा उन्हें लगा ऐसे ही किसी हिलिकॉप्टर या बड़ी ताकत ने उस पर अटैक किया है पर हमलावर को देखते ही उनकी चीखे निकल पड़ी वो एक जाइंट वॉल्फ था जो गुस्से में अपनी छाती पीट रहा था और जोर-जोर से चिल्ला रहा था सब लोग उसे देखते ही बाग खड़े हुए सुमीत कहता है अरे ये क्या था? ऐसा जानवर मैंने आज तक नहीं देखा कहां से आया ये अचानक तुफान की तरह? यस पर अब ये सब सोचने का वक नहीं है अभी ये सोचो कि इसे कैसे रोका जाए? कुछ तो करना पड़ेगा पर मुझे लगता है इसे रोकने के लिए इसके जड़ तक जाना ज़रूरी है पता तो चले इसकी कमजोरी क्या है? ये वक चानविन का या एक्स्पिरिमेंट करने का नहीं है सुमीत अमीत और सुमीत के विचार काफी अलग-अलग थे पर दोनों पर उस वॉल्फ को रोकने की जिम्मेदारी थी उस वॉल्फ को रोकने के लिए अमीत ने फाइटर हेलिकॉप्टर समंगवाए उन्हों ने उस पर एक साथ हमला किया पर वो नजाने किस मिट्टिका बना था या शायद पत्थर से बना होगा उस पर अजिनत फोल्यों का भी असर नहीं हो रहा था उल्टा वो और भी उससे हो जा रहा था उसने फिर से एक एक हेलिकॉप्टर को पकड़ पकड़ कर पीट दिया और डिस्तॉइ कर दिया बस एक हेलिकॉप्टर बचा हुआ था पर अमित ने उसे वापस गुलवा लिया उसे पता था अगर वो वहाँ एक मिनिट और रुका तो उसका भी ठीक वैसे ही हाल होगा जो बाकियों का हुआ है डैमिट सारे हिलिकॉप्टर्स को चुटकियों में मसल दिया इस शैतान ने ये सुमित भी नाजा ने कहा चला गया अमित यहां उस वल्फ को रोकने की कोशिश में लगा था तो दूसरी और सुमित को सुमित का कोई अता पता नहीं था जिसके वज़े से अमित का पारा और बढ़ता चला गया वो हर किसी को सुमित के बारे में पूछने लगा फोन भी नहीं लग रहा है सुमित दूसरे दिन वापस आ गया और तुरंट अमित से मिलने चला गया अमित ने पहले तो उसे गुसे से देखा फिर उसके खराब हालत देख उसने अपना सारा गुसा साइड में रख दिया ये सब क्या है तुमारी ये हालत कैसे हुई किसने की पता है यहां मैं कितना परेशान था बस उसी परेशानी का हल ढूनने गया था मेरे दोस्त मतलब तुम कहा गए थे यार टारगेट के पीछे उसकी कमजोरी जानने सुमित उसे बताता है कि वो और उसका रोबोट छुपते छुपते उस जाइंट वुल्फ के पीछे गया थ उसका पीछा करते करते वो जंकल तक पहुँच गया था पहले उसे लगा कि वो एक जंगली जानवर है और गलती से शहर आ गया था पर उसके ठिकाने का पता चलते ही उसका सारा भ्रहम तूड गया वो वो वुल्फ एक बड़ी सी टेंड जैसी लैब में गुज गया था और तुम यकिन नहीं मानोगे अमित उसे खास हिलिकॉप्टर पर अटेक करने के लिए ही बनाया गया है वो लोग उसे कंट्रोल कर रहे थे उसे अच्छे से ट्रेनिंग दी गई है बस मुझे ये समझ नहीं आया कि वो लोग कौन थे पर हाँ उस वोल्फ के कमजोरी का पता चल गया है ये देखो ये है वो केमिकल जिससे हम उसे खतम कर सकते है मैं उसी टेंट से चुरा कर लाया हूँ ये और मेरे रोबोट अभी भी वही पर है और उन पर नजर रख रहे है जैसे ही वोल्फ इस और आएगा मेरा रोबोट मुझे इनफार्म कर देगा और हम तब ही उसका सामना करने के लिए तयार हो जाएंगे यू आर हॉरिबल समीत ये सब तुमने अकेले किया वो भी मुझे बिना बताए अगर तुमें कुछ हो जाता तो परमानना पड़ेगा दुश्मनों से लड़ने का तुमारा स्टाइल ही अलग है उपर से तुमारा वो रोबोट दोनों दोस्त गले मिलते हैं और अब मिशन सक्सेस्फुल करने की ठान लेते हैं दूसरे दिन वो दोनों खुद दो अलग-अलग हेलिकॉप्टर्स में पाइलेट के साथ बैट जाते हैं और अपनी अपनी गंस में उस केमिकल्स की बुलेट को लोड कर लेते हैं तभी सुम भगाते रहते हैं कि तभी अमित का पाइलेट गल्ती से हिलिकॉप्टर थोड़ा नीचे लाता है और वोल्फ के शक्तिशाली हातों का फटका उस हिलिकॉप्टर पर पड़ता है और वो थोड़ा डैमेज होके वहां से किसी तरह बच निकलता है सुमीत मेरा हिलिकॉप्टर डैमेज है मैं अभी दूसरे हिलिकॉप्टर में बैटकर तुमारे पास आ रहा हूँ तब तक तुम कोई रिस्क मत लेना और उसे दूर ही रहना ओके जल्दी आना और जड़ा संभाल कर अमेज दूसरा हिलिकॉप्टर डाने जाता है पर उसे काफी वक्त लगने लगता है यहाँ वो वोल्फ पेड़ घड़कर उसे सुमीत के हिलिकॉप्टर पर फिक के मारता है जिसकी वज़े से अब सुमित को गुस्सा आने लगा था उसने हिलिकॉप्टर थोड़ा नीचे लेने के लिए कहा ऐसा करते ही उसने वोल्फ पर निशाना साथा उसी वक्त उसका हिलिकॉप्टर भी वोल्फ के पकड़ में आ गया अचानक यह बड़ा थिमा का हुआ और काले धुए से वोल्फ और हिलिकॉप्टर छिप गए कि तबी अमित वहां पे आ गया ओ नो सुमित शिट थोड़ी देर रुकते सुमित मैं बस आ ही रहा था यह सब क्या हो गया मेरी देरी की वज़े से आज मेरा सबसे प्यारा दोस्त मैंने खो दिया ओ तो वोल्फ तुमारा दोस्त था तुमने उसे भेजा था इडियट मैं वोल्फ की नहीं मेरे दोस्त सुमित की बात कर रहा हूँ तुम तुम यहा तो वो कौन अमित को लगा था कि सुमित नहीं रहा पर सुमित वॉल्फ से फास निकला और उसका निशाना भी सही लगा इसलिए वो नहीं वॉल्फ एक बड़े धमाके के साथ उड़ गया सुमित भी अपने हिलिकॉप्टर से नीचे गिरने लगा कि तभी उसके रोबोट ने उसे हवा में पकड़ लिया और उसे बचा लिया रोबोट को ठैंक्स बोलकर सुमित ने तुरंद उस टेंड की तरफ अपने रोबोट को भेज के वहां के लोगों को पकड़ कर लाने के लिये कहा दोनों दोस्त फाइनली उस जैंट वॉल्फ से चुटकारा पाकर बहुत खुश थे सुमित की बात अमित के पल्ले नहीं पड़ी कि तबी वहां सुमित ने भेजा हुआ रोबोट कुछ लोगों को पकड़ कर ले आया और उसने सुमित को ये भी बताया कि टेंड को भी सील कर दिया गया है सूपर्ब तुमने और तुमारे रोबोट ने आज तो कमाली कर दिया ये इनसान की समझदारी और रोबोट की ताकत ने मिलकर एक भयानक जैंट वॉल्फ को हरा दिया था